स्कीम का इन्होंने बुरा हाल सत्यानाश करके रख दिया है। बम शेल्टरों में जो है मटेरियल थर्ड क्लास का लगाया गया है, जो लोगों की सेफ्टी नहीं कर सकता है।
रियल कश्मीर न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान तारिक शेख। अगर आज हम बात करें सरहदी ज़िला पुंछ के Tehsil Mandi Kay Border इलाका सावजियाँ की, जहां पर आए रोज़ ये देखने को मिल रहा था कि पाकिस्तान की जानिब से नापाक कोशिशें की जाती थी। पाकिस्तान की जानिब से आए रोज़ ये देखने को मिल रहा था कि यहाँ पर जो है सीज़ फायर किए जाते थे, शेलिंग की जाती थी, जिसको लेकर अवाम को काफ़ी मुश्किलातों का सामना करना पड़ रहा था। आखिरकार जब 2014 और 15 की बात है, जब सावजिया में पाकिस्तान की जानिब से यहाँ पर जो है सीज़ फायर्स किए गए, यहाँ पर जो है बम फेंके गए, उसके बाद ही गवर्नमेंट की जानिब से, सरकार की जानिब से एक ऐसी स्कीम निकाली कि बम जो है वो सावजिया में बनाए जाएंगे। लेकिन ज़मीनी सतह पर अगर हम बात करें बम की, उनकी क्या हालत है वो हम आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे, आप तक दिखाने की कोशिश करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं कि इस वक्त हम मौजूद हैं सावजिया में, जहां पर बम बनाए गए हैं। इससे पहले आप देख सकते हैं ये सावजिया का इलाका है, जहां पर बिल्कुल नज़दीक जो है बॉर्डर है, जहां पर आ, हमेशा अवाम को ख़तरा रहता है कि अवाम को जो है आ, कहीं ना कहीं ये ख़तरा रहता है कि किसी भी वक्त जो है पाकिस्तान की जानिब से आ, बम फेंके जा सकते हैं, किसी भी वक्त जो है पाकिस्तान की जानिब से नापाक कोशिश की जाएगी। लेकिन अगर हम बात करें सरकार की जानिब से या फिर एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से जो है यहाँ पर एक अच्छी स्कीम निकाली, जिसमें ये बताया गया कि यहाँ पर बम शेल्टर बनाए जाएंगे, जिससे आवाम को बचने का एक एक अच्छा मौका मिलेगा। जब भी कहीं ऐसा हादसा पेश आएगा, जब भी कहीं ऐसी वारदात सामने आएगी, तो उस वक्त जो है आवाम इन बम शेल्टर अपनी जान बचा सकते हैं। लेकिन ये अगर हम बम की बात करेंगे, आप बाखूबी स्क्रीन पर भी देखेंगे, इन बम शेल्टर पे अगर कोई बम लगता है तो ये पूरा बम शेल्टर जो है नीचे गिर गिर जाएगा, तो कहीं ना कहीं उससे ज़्यादा खतरा जो है पब्लिक को रहता है। इस वक्त मैं यहाँ पर दिखाने की कोशिश करूंगा कि बम की क्या हालत है और किस तरह यहाँ पर बम शेल्टर के अंदर जो है वो पानी भरा हुआ देखने को मिल रहा है। मैं कैमरामैन से भी गुजारिश करूंगा, वो ज़रूर दिखाएंगे कि किस तरह यहाँ पर जो है क्या हालत। ये वो बम है जिसमें जो है सरकार की जानिब से या फिर एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से ये बताया जाता है कि इसलिए बम बनाए गए हैं, जब भी कोई ऐसी वारदात, जब भी कोई पड़ोसी मुल्क जो है नापाक कोशिश करेगा, उस वक्त जो है यहाँ की पब्लिक जो है, यहाँ की आवाम जो है यहाँ पर अपनी जान बचा सकती है। लेकिन अगर खुदा न खास्ता अचानक किसी वक्त जो है ऐसा हादसा पेश आएगा तो आप देख सकते हैं कि इस बम शेल्टर की क्या हालत है। ये आप देख सकते हैं अंदर जो है पूरा पानी भरा हुआ है।
यहाँ पर पानी जो है वो देखने को मिल रहा है, यहाँ पर पूरी जगह नहीं है अंदर जाने की। हम ये चाहते थे कि अंदर के हालात दिखाएंगे, अंदर के मनाजर दिखाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि यहाँ पर पानी से ये भरा हुआ है। और साथ ही मैं कैमरामैन से गुजारिश करूंगा, ये आप देख सकते हैं थर्ड क्लास मटेरियल जो है यहाँ पर लगाया गया। आप देख सकते हैं पूरा मटेरियल जो है बिल्कुल ख़त्म है, यहाँ पर काली बजरी यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो कहीं ना कहीं जो है यहाँ पर थर्ड क्लास मटेरियल जो है वो इस्तेमाल किया गया है। यहाँ पर अगर सरकार की जानिब से या फिर इंतज़ामिया की जानिब से पैसा दिया गया है कि यहाँ पर जो है आपको बचने का एक अच्छा सुनहरा मौका होता है कि जिस वक्त जो है पड़ोसी मुल्क जो है नापाक कोशिश करता है। आए रोज़ आप देखते हैं कि पिछले 2014-15 की बात करें, जब सावजियां में पाकिस्तान की जानिब से, पड़ोसी मुल्क की जानिब से जो है नापाक कोशिश की गई थी, उस वक्त जो है काफ़ी नुकसान भी हुआ था यहाँ पर। लेकिन उसके बाद ही इंतज़ामिया की जानिब से एक अच्छी स्कीम निकाली गई थी कि बम शेल्टर जो है यहाँ पर बनाए जाएंगे, लेकिन बम शेल्टर आपने बखूबी देखा। इस वक्त जो है यहाँ पर हमारे साथ कुछ मुकामी लोग भी हैं, मुकामी बाशिंदे हैं, इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि इनका क्या कुछ कहना रहेगा इस हवाले से कि किस डिपार्टमेंट ने ये बनाया और कितना पैसा इस पर लगा, क्या वो पैसा निकाला गया और यहाँ पर इनके पास क्या डिटेल रहेगी। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है यहाँ के बाशिंदे, जो यहाँ के लोकल्स हैं, बिल्कुल बम शेल्टर के कुछ ही कदम दूर इनका घर भी पाया जाता है। हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि क्या वाक़यात है। सर, अगर हम बात करें जिस तरह से यहाँ पर जो है बम बनाया गया है, लेकिन बम शेल्टर के अंदर पानी भरा हुआ है, क्या कहना चाहेंगे आप?
बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, मीडिया वालों का, खासकर जो वक्तन फ़वक्तन यहाँ फार फ्लंग एरिया में आके हमारी खबरगिरी करते हैं, सुध बुध लेते हैं और वो हाई सतह की, हाई सतह लेवल पे हमारी बात को पहुँचाते हैं। जहाँ तक सवाल है बम शेल्टर का, बम शेल्टर स्कीम बहुत अच्छी स्कीम थी हम लोगों के लिए, बॉर्डर एरिया के लोगों के लिए। और इसमें जो है नीचे की सतह पे इन लोगों ने जो है ना इस इस स्कीम को जो है इसका नाजायज़ फ़ायदा उठाया है। ये ये था लोगों की सेफ्टी के लिए, ये था लोगों की जानें बचाने के लिए, लेकिन नीचे की सतह पे लोगों ने इसको बिज़नेस बना के रख दिया है। बस यही बम शेल्टर का, का ये काम होता है कि जब बम गिरे तो लोगों को सेफ्टी मिले, लेकिन इन्होंने यहाँ पे पैसा कमाने का ज़रिया बनाया है। आप खुद देख रहे हैं कि बम शेल्टर की हालत क्या है। तीन या साढ़े तीन लाख रुपया पंचायत डिपार्टमेंट ने इस बम शेल्टर को दिया है, तो इस वक्त इसकी हालत ऐसी है कि ये पचास रुपये का भी नहीं रह चुका है। आ, सवाल ये पैदा होता है, एक तो इसमें बम शेल्टरों में जो है मटेरियल थर्ड क्लास का लगाया गया है जो लोगों की सेफ्टी नहीं कर सकता है। दूसरा, यहाँ पे कास्टली ज़मीनें हैं, लोगों ने ज़मीनें दी है अपनी सेफ्टी के लिए, ज़मीनें भी हमारे ज़ाया हो गई हैं और पैसा भी हमारा ज़ाया हो गया है। स्कीम का इन्होंने बुरा हाल सत्यानाश करके रख दिया है।
क्या कहना चाहेंगे आप, जिस तरह से नज़दीक जो है बिल्कुल सामने जो है हमारा पड़ोसी मुल्क रहता है और कुछ किसी ना वक्त उसका कुछ भरोसा नहीं होता कि किसी ना किसी वक्त जो है वो यहाँ पर अटैक करने की कोशिश करता है कि कुछ ही वक्त, कुछ साल पहले जो है यहाँ पर अटैक किया गया, क्या आपको लगता है कि इन बम शेल्टर जो जो बम शेल्टर यहाँ पर बता बनाए गए हैं, इससे आवाम को फ़ायदा मिलेगा, इससे आवाम बच सकती है?
जी। अवाम के फ़ायदे के लिए बनाया गया था। अब पड़ोसी मुल्क हमारा जो है ना, उसका कोई भरोसा नहीं है। फॉर बीइंग टाइम उसके साथ अलायंस है हमारी गवर्नमेंट का कि भाई सीज़ फायर रहेगा। अब सीज़ फायर का ये पता नहीं होता है कि कब टूट जाए।
नहीं, आप क्या कहना चाहेंगे अगर यहाँ पर कुछ अटैक हो हो जाए, खुदा ना खास्ता किसी वक्त भी यहाँ पर अटैक हो सकता, क्या इस बम शेल्टर शेल्टर जो बनाया गया है इसमें जो है आवाम बच सकती है इससे?
ये हमारा लास्ट ज़रिया था अपनी जानें बचाने का, बम शटर्स। ये बड़ी अच्छी स्कीम थी हमारी जानें बचाने के लिए। इसके अलावा हमारे पास यहाँ पे कोई साधन नहीं है अपनी जान बचाने का। कच्चे मकानों में रहने वाले लोग हैं, टीनों के मकानों में रहने वाले लोग हैं, वो इतना दम नहीं रख सकते हैं कि वो किसी गोला या गोली से हमें बचा सकें। ये एक लास्ट साधन था हमारा, लेकिन इस साधन को जो है नीचे की सतह पर इन लोगों ने, डिपार्टमेंटों ने जो है इसको कमीशन का ज़रिया बना के इनकी बिल बिल निकाले हैं। कमीशन पे बिल नहीं, बिल, बिल मुझे पहले तो ये समझ नहीं आती है, हमें अगर कमीशन तीस या बत्तीस परसेंट पंचायत में या are and B में किसी में देना पड़ता है, ये किस बात का देना पड़ता है? क्या ये लोग सैलरी नहीं लेते हैं? क्या ये लोग गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ नहीं है? क्या ये लोग हम लोगों के टैक्स से तनख्वाह नहीं लेते हैं? फिर अगर ये एक्स्ट्रा कमीशन हमारे ग्रांटों से दिया जाता है, आज तक मुझे ये समझ नहीं आया ये कमीशन किस बात का देना पड़ता है। और जितनी कमीशन ये लेते हैं उतना ही बिल पास करते हैं, उसके अलावा ये एक रुपया किसी ज़मींदार को, किसी गरीब को या किसी किसी काम करने वाले को, वो चाहे नरेगा हो वो चाहे दूसरी कोई स्कीम हो, नहीं दे दे पाते हैं ये। मुझे ये समझ नहीं आती है ये कमीशन किस बात का है। अगर कमीशन लेके भी ये हालत है हमारे इसकी डेवलपमेंट की, डेवलपमेंट का इन लोगों ने सत्यानाश करके रख दिया है सिर्फ कमीशन बेसिस पे।
आखिर में आप इंतज़ामिया से क्या अपील करना चाहेंगे?
इंतज़ामिया से हमने इससे पहले भी, इससे कबल भी बहुत सारी वीडियो के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए, मीडिया के ज़रिए हमने बड़ी बार रिक्वेस्ट की थी कि इस तरफ ध्यान दिया जाए। R and B, P W D and panchayat जितने भी डिपार्टमेंटों ने ये बम शटर बनाए हैं, नाइन्टी परसेंट बम शटर जो है नाकाबिल रिहाइश है, उनमें हम छुप नहीं सकते हैं, ना अपनी जान बचा सकते हैं। ड्यू टू ड्यू टू ये जो मटेरियल इन्होंने थर्ड क्लास यूज़ किया है। दूसरा, हर कोई बम शटर ऐसा बनाया गया है जिसका जिसमें पानी जमा है, पानी के निकास के लिए कोई गुंजाइश नहीं यहाँ पे रखी है इन लोगों ने। इस वक्त अगर रिहाइश के काबिल है आप खुद भी दे सकते हैं। मैं गुजारिश करूँगा डीसी साहब से, आपकी वसादत से, कि इस तरफ ध्यान दिया जाए, एक कमेटी तश्कील दी जाए ताकि इस चीज़ की इंक्वायरी हो, ये बिल कैसे पास हुए, बिल कैसे निकले हैं और बम शटरों की हालत क्या है, कैसे इन लोगों ने इसको पास किया है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। हमारे साथ लोकल यहाँ के जिन्होंने ये बताया कि अगर यहाँ पर बम शेल्टर जो है बनाए गए थे अवाम की सेफ्टी के लिए कि अवाम यहाँ पर छुप सकती है, किसी भी वक्त जो है अपना पड़ोसी मुल्क जो है कुछ भी कर सकता है, किसी वक्त भी अटैक कर सकता है, उसको छुपने के लिए इंतज़ामिया की जानिब से एक अच्छा कदम उठाया गया था। लेकिन यहाँ पर जो इन बैंकरों की हालत है, इन बम शेडर्स की हालत है, ये देख के जो है हम भी हैरान हो गए हैं। अब ज़िला तरक्कियाती कमिश्नर पुंछ और गवर्नर इंतज़ामिया से अपील की जा रही है कि जल्द अज जल्द एक कमेटी तश्कील दी जाए, जिन लोगों ने ये बम शेडर बनाए हैं उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए। नाज़रीन, आप बने रहिए the real Kashmir news के साथ। दीजिए इजाज़त तारिक शेख को। खुदा।
नौकरी
नौकरी
दी तुम ट्रांसफार्मर। हाँ, बस दे दो।
नेरियो।
हाँ।